जो कैसे हा प्रो प्रो टो अरिवाइख घवाईख थर्फ तो इसलाइख तो बाइख वेलकम बैक टूमार चैनल तो का सफिर शे लेकर आगया हूं एक ब्रैंड न्यू वीडियो तो काइज आज की वीडियो होने वाली है यह वीडियो जैसे कि आज है एंड बहुत लोगने यह भी इख रहा था कि आप गलोबल वीडियो का वाई-ग गलोबल वीडियो कल मैं पक्का प्रॉमिस करता हूं कल 100% ग्लोबल वीडियो आएगा आज फिलाल तो रिवी वीडियो ही होने वाला तो चलिए फटा-फटी स्टार्ट करके देख लेते हैं क्या आया न्यू इवेंड में लाइक 14 डेस का था तो 14 डेस चला गी उसके बाद क्या आया नया वह सब देखना एंड कौन सा नया पोकी मना आया वह भी देखना अल्ट्रा म्यू टू लास्ट टाम अल्टा म्यू टॉ आया था अब साइट डिस्ट्राइंग म्यू टू आ जाए तो भाई मजा ही आजा है लेकिन देखते हैं क्या आया तो यह मैंने टॉप अप कर लिया था एंड अभी फिलाल तो थोड़ा टॉड़ बहुत ही बढ़िया है एंड 14 देज चलेगा यानि की हंडेड विस तो देंगे हंडेड परसंट जैसा कि लास्ट टाइम दिया था एंड अनी टॉप जो है वो जो टॉप अपर उसके लिए फाइदा है एंड फाइनली पॉपुलर इवेंट में चलते तो पॉपुलर इवे पॉपुलर इवेंट है एंड फाइनली पॉपुलर में चले देखते क्या आया मैंने देखा नहीं था भाइस सहाब क्रीमसम चारीजाड यह बहुत ही ज्यादा ऑसम पॉपुलर यह मैं 100 परसें लेता लेकिन इसके जगह मैं विक्तिनी लोंगा क्योंकि मेरे टीम में विक् लेकिन अगर विक्तिनी नहीं है तो यह भी बहुत ही ज्यादा ऑसम इसका टाइप बहुत ही ज्यादा ऑसम टाइप है और यह बहुत ही ज्यादा ऑसम पोकिमोन भी है यह मैं लेने वाला था लेकिन मैंने फिर सोचा कि विक्तिनी का जरूरी है क्योंकि मेरे टीम में एक्स्क्राइब एक्स्क्राइब तो बहुत ही ज़्याद में पड़ेगा एंड पोड बीडिक्टो एन इंटीमेंसी काड एस यूज़ जैसा कि आता है एंड फेस्टिवल इवेंड में देख लेते हैं फेस्टिवल इवेंड में ज्यादा कुछ तो नहीं आया है वही है सेम सेम तो चलिए फटाफट अब फेस्टिवल इवेंड फेस्टिवल एक्षेंज अब फेस्टिवल इवेंड में जाकर देखते हैं तो सबसे पहले लग्की टनल लक्की टनल में हम दो देखें क्या आया है और टाइम लिमिटेड डिसकाउंट में इस पर तो उतना काम का यहां से मुझे उतना कुछ नहीं चाहिए यहां पड़ा जाते हैं यह बहुत ही ज्यादा ओसम इवेंड मुझे लगता सबसे ज्यादा अच्छा इवेंड लगता मेरे को इसमें आप गियर वाउचर एंड स्किल वाउचर ले सकते हैं मैंने बहुत ही बाट काम आपको बता आप लोग करने का ट्राइक करना क्योंकि 5000 में एक लिस्ट प्लस फाइब फ्लस थ्री प्लस वन मतलब 16 मिल जाएंगे और सारे के सारे का लिए तर ट्वेंटी सिक्स तक मिल सकते हैं आपको लेकिन 5000 तक 100% करना का अगर थोड़ा सा कहीं पर यूस कर सकते हो कर लेना क्योंकि बहुत ज़्याधा यूसफुल होता है का यह का एंड़ आगे चलते हैं कर्णीवल इवेंट में कर्णीवल इवेंट में काई नॉर्मल ही आया है उतना बढ़ियां तो कुछ नहीं आया है और देली लखकी रिवार्ड में वहीं है जो कि लखकी रिवार्ड मिलने माला अगर आप लोग नहीं देखा तो भी देख लेना एंड इधर तो और ज्याद़ा कुछ काम का नहीं है में तो डायमंड आर्च एनटजी एंड ये सारे के साथ लगबख सारे के सारे चीज काम के ही है लेकिन लो लेबल प्लेयर के उतने काम नहीं आते हैं जितने हाइवल की एडमीन को कि इसका प्राइस घटाने को लेकिन नहीं घटाया उन्होंने 50 बहुत जयादा कुंवर्जन सब्स लेना बहुत ही ज्यादा हो जागा और 20 एक्षिन वाउचर से भी अगड़ आप कीमोन लेते हो तो वह बहुत ही ज़ादा मेंगा हो जागा लेकिन पोकेमोन का वह भाई परनिष ठूपा आया परनी ठूपा बहुत पिलैंनाघ सकता फिर भी बढ़ियां फोकिमोनें अगर आप लोग ले सकते हो तो एक See ले सकते हो पर मुझे उतना बढ़ाईं ये पो पथर कैशा है यह इसलिए ये लागता है और यह नीउ देखिए मुझे बहुत ही ज्यादा आप सभी को बताऊंगा चले जाते लेजंडरी में वह एक लेजंडरी पोक्यूमन है जैसा कि आप लोग देख सकते हो हमारा विक्टिनी को देख सकते हो विक्टिनी मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि इसका स्पीड आप देखना स्पीड को 142 है जो कि बह स्पीड मुझे बहुत ज़्यादा काम देने वाला है एंड इसका अटैक 190 ज्यादा नहीं है लेकिन इसका इविलेटी वह गेरा इसका मतलब गियर वह गेरा बहुत ही ज़्यादा ऑसम है यह हैवी रेंड में भी फायर टाइप मूव यूज़ कर सकता है एंड अभी के आपको अल्टा काईगरे में बहुत ज्यादा काम लग सकता है इसका स्पीड भी ज्यादा है इसलिए मैं विक्टी नहीं दूंगा एंड चलिए फटाफट मैं आपको क्रिंसम चारिजाड भी देखा देता हूं यह रहा है तो यह इसका अविलिटि इसका मदब आप लोग सकते हो तो इस्टैट में चोई स्पेशल आट्रैक्स सका 200 ऑन स्का इसका बढ़ियाया इसका नॉर्मल फिजिकल डिपेंस भी बढ़ियाया है एंड इसका एंड़्स्पी भी बढ़िया लेकिन इसका स्पीड थो आएंड इन्वेलेट आइंड कभल निलेटा चक्छाओं से बढ़ जाता है जो कि बहुंत ज्यादाया 50 बहोत bokان 파都有 Gusto अगर अरय अगर आगे वाला Pokémon बर्ण स्टेंज मेंहें तभी 50 पर्षान बढ़ता है तो बंट स्टेंज में इजली यह ला सकता है इसका ये साइग या स्कुर्ट थैट्टी पर्सेंट के बढ़ा ज़लता जो कि बहुत ही ज्यादा और एंड आगे यह कह रहा है कि अगर फिल्ड बर्णिंग मतलब बर्णिंग है तो यह 10 पर्ण ज्यादा है यहां पर आप दे सकते हो यहां पर लाइक फायर स्टेज में आता है यह वाला गड़ा यूज करते हो तो में भी कोई इस्टेज आता है फायर इस्टेज लिखा हुआ है तो वह इस्टेज आद रहेगा एंट त्री राउंड के लिए आपका एट एच्पी 10% बढ़ते रहे हेल फायर था एक जी से कहके कुछ था एंड फडाइड नो कौन सा था जो कि उधर नहीं देखा रहा है लेकिन इधर तो था तो चलिए फटा-फट जाके देख लेते हैं एक तो गाइज यह है ओ यह कौन सा है तो यह एक स्टैट मूब है तो यह मूब आगे वाले वाला जो भी पोक्यूमान इसे कन्फ्यूस करता है और उसका एच्पी बढ़ने नहीं देता है और दुसरा तो यह नॉर्मल है यह मैंने देखा दिया था एंड हेल फायर भी देखाई दिया और तो कुछ नया आया नहीं यह बस इतना ही नहीं आया था और यह वाला इवें इसका स्पीड गाइस स्पीड के कारण मैं इसे एक कॉमेंट नहीं करूंगा लेकिन इसका भाई टाइप देख सकते हो टाइप बहुत ही अच्छा है नॉर्मल और पायर टाइप फाइटिंग टाइप से यह इम्यून हो जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा ऑसम है एंड आप सब्सक्राइब टों पलता है तो ज्यादा आया chociażो य्यूंय। ये यॉस करते हो फिर ऐलेकिन इसे रियूस करूंगा आ अन्धिर इसेए ण्यूंड नहीं करों आप मत लेना अपने विपश साना जो की इसे आप लोग तो हम्रेंद बर सकते हो तो हम्रेंदने पर्सन ले तो जैसा कि मैंने आप सभी को पिछले वाले साइद इवेंट में मैंने बताया था कि कैसे लेते हैं आप लोग जाके देख लेना वहला वीडियो देख लेना 3-4 दिन पहले ही मतलब 3-4 वीडियो पहले ही मैंने बनाया था तो काईज आज की वीडियो यही पर खतम करते हैं ओप यौल लाइक देख वीडियो प्लीज लाइक सेरें सब्सक्राइब